दोस्तों नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Deepti Singh academy में। साथियों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान से संबंधित, मध्य प्रदेश जनरल नॉलेज जीके से संबंधित हम काफ़ी सारे वीडियोस लेकर आ रहे हैं और आपको पार्ट 12 तक मिल चुके होंगे हम आशा करते हैं। आज हम आपके लिए पार्ट 13 भाग 13 लेकर आए हैं। तो साथियों, वीडियो को अंत तक देखिए, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन बटन जरूर दबाएं। और हम आपको बता दें साथियों कि लाइव क्लासेस भी चलती हैं 9 बजे और 10 बजे। वहाँ पर जो सब्जेक्ट्स कवर किए जाते हैं वह मैथ्स है, हिंदी है, इंग्लिश है, सामान्य ज्ञान है, साथ ही साथ लॉजिकल रीजनिंग से संबंधित भी लाइव सेशन चलते हैं। आप बिल्कुल वहाँ पर जाकर तैयारियाँ कर सकते हैं, बिल्कुल अच्छा रहता है साथियों आपकी गवर्नमेंट एग्जाम से संबंधित तैयारियों के लिए। तो यह वीडियो जो हम बना रहे हैं, आशा करते हैं वह भी आपके लिए काफ़ी उपयोगी साबित हो आपकी तैयारियों के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का जो टॉपिक हम कवर करेंगे इस वीडियो के अंदर, सामान्य ज्ञान, जो कि मध्य प्रदेश का सामान्य ज्ञान से संबंधित है। तो वहाँ पर मिट्टी, मध्य प्रदेश की मिट्टी या कहें मृदा के बारे में, मध्य प्रदेश राज्य की जो मृदा है वह किस प्रकार की है, मिट्टी जो है उसके बारे में बात करेंगे। तो यहाँ पर जो सबसे पहला शुरुआत होती है वह यह है कि भारत भूमि एवं मृदा सर्वेक्षण विभाग ने मध्य प्रदेश की मिट्टियों को 5 भागों में वर्गीकृत किया है। तो वे 5 भाग कौन से हैं? तो सबसे पहले भाग के लिए बात करते हैं हम, वह है जैसे कि हम सभी जानते हैं अधिकतर काली मिट्टी। काली मिट्टी जिसे ह्यूमस या रेगर कहते हैं, स्थानीय लोग इसे भर्री या कन्हर भी कहते हैं। इसी मिट्टी को मध्य प्रदेश जो कि है, मध्य प्रदेश में सर्वाधिक पाई जाने वाली मिट्टी है, इसीलिए हम सभी अधिकतर इसका नाम जानते हैं काली मिट्टी। दक्कन ट्रेप, मालवा के पठार में बेसाल्ट नामक आग्नेय चट्टानों से निर्मित यह लावा मिट्टी है, ठीक है। और चीका और बालू निर्मित लोहे और चूने की प्रधानता है इसमें। लोहे की अधिकता से काला रंग है और चूने की उपस्थिति आर्द्रता ग्रहण करने की क्षमता है। हम सभी जानते हैं कि काली मिट्टी काफ़ी गीली होती है, पानी ज़्यादा सोखती है। और यहाँ पर कारण बता दिया है कि काला जो कि लोहे के कारण है और गीलापन उसके अंदर चूने के कारण है, ठीक है। अब इसके लिए यहाँ पर आगे है इसकी पीएच मान क्या है, तो यह है 6.3 से 6.4 तक। काली मिट्टी प्रदेश की 510 लाख एकड़ क्षेत्रफल, मतलब कि 48% में पाई जाती है, ठीक है, मध्य प्रदेश के। और मतलब यहाँ पर जो काली मिट्टी है, कपास जो है होता है हमारा, कपास कृषि के लिए सर्वोत्तम होती है, ठीक है। वैसे तो सभी जो फसलों के लिए अच्छी होती है काली मिट्टी, पानी ज़्यादा सोखती, लेकिन कपास के लिए यहाँ पर विशेष रूप से सर्वोत्तम होती है। और काली मिट्टी को रेगड़ मिट्टी भी कहते हैं। काली मिट्टी में फास्फेट, नाइट्रोजन एवं जैव पदार्थों की कमी होती है यहाँ पर, ये चीज़, ठीक है। तो इसी कारण से यहाँ पर अब कवर होती है काली मिट्टी से संबंधित जानकारी। अब दूसरे नंबर पर 5 भागों में दूसरा नंबर है लाल पीली मिट्टी। दूसरी सर्वाधिक मात्रा में पाई जाने वाली बुंदेलखंड के कुछ भाग तथा बघेलखंड में यह पाई जाती है, विशेषकर मंडला, बालाघाट, सीधी, शहडोल जिलों में। और यहाँ पर लाल मिट्टी का निर्माण, लाल मिट्टी या पीली मिट्टी, लाल पीली मिट्टी का निर्माण आर्कियन, धारवाड़ तथा प्रमुखतः गोंडवाना काल की चट्टानों के ऋतु क्षरण से हुआ है। ठीक है, वहाँ पर चट्टानें थी जो कि घिस घिस के कहना चाहिए मौसम के अनुसार, तब जाके यहाँ पर यह इस प्रकार की मिट्टी बनी है। यहाँ पर लाल पीली मिट्टी के रंग का निर्धारण फेरिक ऑक्साइड की मात्रा द्वारा पर निर्धारित होता है। ठीक है, अब यहाँ पर इसका पीएच मान से संबंधित जानकारी जो है वो यह है साथियों कि लाल पीली मिट्टी का पीएच का मान 5.5 से 8.5 तक होता है, अर्थात यह मिट्टी अम्लीय से क्षारीय होती है, मतलब कि दोनों प्रकार की है। ठीक है, लाल पीली मिट्टी चावल की कृषि के लिए अधिक उपयुक्त होती है। लाल पीली मिट्टी में ह्यूमस तथा नाइट्रोजन की कमी होती है, यहाँ पर यह चीज़ बताई गई है। चलिए अब आगे बात करते हैं इसी के अंदर मिट्टी से संबंधित ही। तो तीसरे नंबर की मिट्टी, पांचवें में तीसरे नंबर की जो मिट्टी की बात करें वह जलोढ़ मिट्टी, जिसे काप मिट्टी भी कहते हैं। राज्य के उत्तर पश्चिम जिलों जैसे कि भिंड, मुरैना, शिवपुरी, ग्वालियर में यह क्षारीय प्रकृति की है। ठीक है, इसे एल्यूवाइन मिट्टी या दोमट मिट्टी भी कहते हैं। जलोढ़ मिट्टी क्षेत्र में मृदा अपरदन को रेंगती हुई मृत्यु कहा जाता है। यह चंबल बहाव क्षेत्र है और मध्य प्रदेश के उत्तरी भाग विशेषकर यहाँ पर जो है भिंड, श्योपुर, मुरैना, ग्वालियर सबसे अधिक प्रभावित है। ठीक है, जलोढ़ मिट्टी के संबंध में ही यहाँ पर आप जानकारी देते हैं कंटिन्यू इसके अंदर कि जलोढ़ मिट्टी का निर्माण बुंदेलखंड के ऋतुक्षरण तथा चंबल नदी द्वारा निक्षेपित पदार्थों से हुआ है। जलोढ़ मिट्टी में नाइट्रोजन, जैव तत्व तथा फास्फोरस की कमी होती है। इस मिट्टी के अंदर जलोढ़ मिट्टी जो कि है प्रदेश के 30 लाख एकड़ क्षेत्रफल में पाई जाती है। अब इसके लिए पीएच मान से संबंधित बात करते हैं यहाँ पर, तो इसका जो पीएच मान आता है वह है 7 से अधिक होता है। और जलोढ़ मिट्टी में बालू, सिल्ट, मृत्तिका का अनुपात जो कि है 50 90.6 और 29.4 होता है। यह तीन यहाँ पर रेशो दिए हुए अनुपात है बालू, सिल्ट और मृत्तिका का। जलोढ़ मिट्टी के मुख्य रूप से जो है वह सरसों और गेहूं की फसल यहाँ पर पैदा होती है जलोढ़ मिट्टी में, और जलोढ़ मिट्टी में उर्वरता सबसे अधिक होती है। तो यहाँ पर यह विशेषता है जलोढ़ मिट्टी की उर्वरता, मतलब फसलों के लिए यहाँ पर यह काफ़ी अच्छी जैसे कि मानी जाती है, सरसों और गेहूँ फसलों के लिए। अब बात करते हैं चौथे नंबर की, वह है आपकी लेटराइट मिट्टी, और इसे भाटा भी कहते हैं। यह छिंदवाड़ा बालाघाट जिलों के लगभग 70% भाग में यह पाई जाती है। ठीक है, जिलों के भाग यहाँ पर बताए हुए हैं। ठीक है, मध्य प्रदेश के पूरे नहीं, यह सिर्फ उस जिलों के छिंदवाड़ा और बालाघाट में यहाँ पर अधिकतर पाई जाती है, 70% भाग है। ठीक है, यहाँ पर लेटराइट से संबंधित हो जाती है आपकी कवर। अब पांचवें नंबर की जो कि है पांच भागों में पांचवा जो है वह है बलुई मिट्टी। तो बलुई मिट्टी, इसे लाल रेतीली मिट्टी भी कहते हैं। बुंदेलखंड के कुछ भाग में रेत और बालू से मिश्रित मिट्टी पाई जाती है, जो नीस ग्रेनाइट चट्टानों की टूटने से निर्मित है। ठीक है, यहाँ पर ये पांचवें नंबर की यहाँ बलुई मिट्टी पूरी होती है। तो ये मृदा से संबंधित यहाँ पर जानकारियां पूरी होती हैं। अब यहाँ पर जो है हमने पढ़ तो लिया है डिटेल में। अब यहाँ जैसे कि कॉलम के अनुसार यहाँ पर टेबल बनाया हुआ है, तो टेबल के अनुसार भी आप बिल्कुल याद कर सकते हैं इसे। तो यहाँ पर जो टेबल है वह है मिट्टियों का वितरण, विशेषताएं और क्षेत्र के हिसाब से। ठीक है, तो यहाँ पर यह है क्रम मिट्टी कौन सी है और मुख्य घटक क्या है उस मिट्टी के अंदर, क्या पाया जाता है, उसके अंदर किस चीज़ की कमी है और उसकी उदासीन कैसी, अम्लीय है कि क्षारीन है या उदासीन है उसकी प्रकृति, और क्षेत्र कहाँ कौन से क्षेत्रों में है यहाँ पर मध्य प्रदेश के, और जिले यहाँ पर कौन से कवर करती है, यहाँ मिट्टी कहाँ कहाँ पाई जाती है और उस मिट्टी के अंदर कौन सी प्रमुख फसल उगाई जा सकती है। तो यहाँ पर कवर करते हैं, चलिए पढ़ते हैं। इसमें जो सबसे पहले है तो वह आता है आपका जलोढ़ मिट्टी। तो जलोढ़ मिट्टी जो कि कार्बोनेटस मुख्य घटक, कमी फास्फोरस जैव तत्व की, उदासीन प्रकृति, क्षेत्र उत्तर पश्चिमी मध्य प्रदेश, जिले मुरैना, भिंड, ग्वालियर, शिवपुरी, श्योपुर। मुख्य फसल उगाई जाती है गेहूं, गन्ना, कपास। दूसरी लाल पीली मिट्टी, लोहे के ऑक्साइड, कैल्शियम कमी, नाइट्रोजन, ह्यूमस की प्रकृति अम्लीय से क्षारीय तक, और क्षेत्र जो कि बुंदेलखंड पठार का पूर्वी भाग है। यहाँ पर जिले मंडला, बालाघाट, शहडोल आदि हिस्सा है इसके। मुख्य फसल यहाँ पर चावल है। तीसरे नंबर की है गहरी काली मिट्टी, उसके अंदर मुख्य घटक है लोहा, चूना एवं अम्लीय। HCl में घुलनशील तत्व है यह जो भी पाए जाते हैं इसके अंदर। कमी जो है फास्फोरस, नाइट्रोजन और जैव तत्व की कमी है। प्रकृति यहाँ पर अम्लीय प्रकृति की है और क्षेत्र यहाँ पर मालवा के पठार कवर करती है। सतपुड़ा क्षेत्र में भी यह मिट्टी है। जिले जो कि है होशंगाबाद और हरदा।
अब मुख्य फसल इसके अंदर है गेहूं, कपास और तिलहन और चने के लिए यहाँ काफ़ी अच्छी फसल है, काफ़ी अच्छी फसलें होती हैं उस मिट्टी के अंदर। और अगली है आपकी चौथे नंबर की साधारण गहरी काली मिट्टी। इसमें मुख्य घटक है लोहा, चूना एवं HCl में घुलनशील तत्व। इसमें कमी है फास्फोरस की, नाइट्रोजन की, जैव तत्वों की। इसकी प्रकृति अम्लीय ही है और यह जो क्षेत्र का आती है जिस क्षेत्रों में, वह है उत्तरी मालवा पठार और निमाड़ में यहाँ पर इस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है। जिले यहाँ पर गुना जिला आ जाता है, शाजापुर, सीहोर, उज्जैन, विदिशा, भोपाल, रायसेन आदि इस प्रकार की यहाँ पर मिट्टियाँ हैं। मुख्य फसल यहाँ पर जो उगाई जाती है वह गेहूं है, कपास है, मूंगफली है, ज्वार है, ठीक है। तो यहाँ पर यह इस प्रकार की आती है। तो अब यहाँ पर हमने कम आपके लिए चार पढ़ दी है। अब पांचवी जो बात करते हैं वह है छिछली काली मिट्टी। तो लोहा, चूना एवं HCl में यहाँ लोहा चूना तो पाया ही जाता है मुख्य घटक। इसमें HCl में जो घुलनशील तत्व होते हैं, HCl जो कि आपका एसिड होता है, तो उसके अंदर यह घुलनशील तत्व है, वो भी पाए जाते हैं इस मिट्टी के अंदर। कमी जो है इसके अंदर फास्फोरस, नाइट्रोजन और जैव तत्वों की कमी है। अम्लीय, इसकी प्रकृति अम्लीय है। क्षेत्र जो कि सतपुड़ा और क्षेत्र है और जिले यहाँ पर जो है वह छिंदवाड़ा, सिवनी, बैतूल जिले में यहाँ है। गेहूं यहाँ पर मुख्य रूप से गेहूं और चावल की मुख्य फसल है। ठीक, अब बात करते हैं अगली कछारी मिट्टी। कछारी मिट्टी यहाँ पर ऐसा यहाँ पर नहीं है इस कॉलम में मुख्य घटक। कमी की बात करते हैं, इसमें फास्फोरस नाइट्रोजन की कमी है। प्रकृति की बात करते हैं, अम्लीय प्रकृति है। चंबल घाटी क्षेत्र में यहाँ पाई जाती है। ग्वालियर, भिंड, मुरैना के यहाँ पर जिले हैं इसके अंदर, मतलब यहाँ मिट्टी यहाँ पर प्रमुखता से है। और मुख्य फसल इसके अंदर गेहूँ, गन्ना, कपास की है। अब मिश्रित मिट्टी की बात करते हैं तो मिश्रित मिट्टी में यहाँ पर मुख्य घटक तो जैसे कि मिश्रित है तो फिर नहीं है। अब कमी जो है यहाँ पर फॉस्फेट, नाइट्रोजन, कार्बनिक पदार्थ की है और प्रकृति यहाँ पर नहीं है, मिश्रित है तो। और क्षेत्र जो कि पठारी क्षेत्रों में है, जिले यहाँ पर टीकमगढ़, पन्ना, सतना और रीवा। ठीक है, मुख्य फसल यहाँ पर ज्वार, बाजरा, मोटे अनाज जो होते हैं वो, और सीधी आदि इस प्रकार से। तो यहाँ पर साथियों मिट्टी, मध्य प्रदेश की मिट्टी से संबंधित, मृदा से संबंधित जो जानकारियां हमने आपको दी है तो जरूर याद रखिएगा। 5 मुख्य रूप से उसके अंदर हमने मृदा के बारे में बताया है। आगे भी टेबल है यहाँ पर, आप बिल्कुल पढ़ सकते हैं साथियों। और अंत में यही कहेंगे साथियों कि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन बटन जरूर दबाएं। आगे हम काफ़ी सारे इस प्रकार के मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान से संबंधित काफ़ी सारे वीडियोस लाने वाले हैं साथियों। प्लेलिस्ट भी हम इसके लिए बनाएंगे। तो अभी तक जो प्लेलिस्ट बनी है उसके अंदर हमने लगभग आपके 12 प्लेलिस्ट में बना चुके हैं वीडियो के। अब 12 वीडियोस हम उस प्लेलिस्ट में बना चुके हैं, यह 13वां वीडियो है। तो साथियों तैयारियां करिए गवर्नमेंट जॉब से संबंधित, सहायक शिक्षक और ग्रेड 1, ग्रेड 2, ग्रेड 3 की भी तैयारियां करवा रहे हैं हम मध्य प्रदेश की जो गवर्नमेंट एग्जाम्स निकलती हैं उनमें। और साथ ही लाइव सेशन भी होता है यहाँ पर 9 और 10 बजे, आप बिल्कुल आइए, लाइव सेशन अटेंड करिए, लाभ लीजिए, अपनी तैयारियों को यहाँ पर पक्का कीजिए। तो चलिए, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन बटन जरूर दबाएं समय पर नोटिफिकेशंस के लिए। आपके सहयोग के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।